दोस्तों, कल के दिन में बीटीसी जो है वो अचानक पंप कर गया from forty thousand dollar up to forty four thousand dollar one hundred और इस वक्त भी बीटीसी की प्राइस जो है forty three thousand five hundred और सेवन हंड्रेड के इन बिटवीन ही चल रही है। अब यहाँ पे दो तीन चीजें समझने की जरूरत है कि आया हम लोग ये समझ लें कि भाई मार्केट जो है मुकम्मल बुल रन की जानिब चल रही है और एक अच्छा खासा ह्यूज पंप आने वाला है, या दूसरी ऑप्शन जो है वो ये है कि एक ये डेड पंप साबित होने वाला है, जिस तरह हम लोगों ने पिछले कोई दो हफ्ते में देखा। और जब हम लोग चार्ट्स को देखते हैं वहां पे हम लोग एक कॉमन चीज जिसको हम लोग मिस कर जाते हैं वो होता है टाइम, क्योंकि पिछले तकरीबन तीन हफ्तों से हम लोग देख रहे हैं कि बीटीसी जो है वो एक ही रेशो के अंदर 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 मूव कर रहा है। खैर, अगर हम लोग डेड पंप की बात करें तो डेड पंप ज्यादातर वेल्स और उसके अलावा बड़ी बड़ी एक्सचेंजेस की जानिब से लाया जाता है। और उसमें होता क्या है कि जितने अब समझ लो कि शॉर्ट पोजीशन वाले भाई साहब थे, फ्यूचर ट्रेडिंग की मैं बात कर रहा हूँ, जितने शॉर्ट पोजीशन वाले भाई साहब थे वो सारे के सारे हो चुके हैं अब लिक्विडेट। अब वो लोग लगाएंगे लॉन्ग पोजीशन में और उसके बाद उनकी लॉन्ग पोजीशंस जो हैं मार्केट को शॉर्ट करके सारी की सारी पोजीशंस जो है उनकी लिक्विडेट की जाएंगी। खैर, अगर हम लोग अपने आए मुद्दे के ऊपर कि अब ये वाला जो पंप है ये एक रियल पंप साबित होने वाला है या ये भी एक अलहदा ही टाइप का एक फेक पंप या डेड पंप जो है वो साबित होगा, तो दोस्तों सबसे पहले एक चीज को समझने की कोशिश करना कि कल के दिन में इन्फ्लेशन इंडेक्स जो कि यूएस में चल रहा है उसके हवाले से एक रिपोर्ट जो है वो इशू हुई। उस रिपोर्ट के मुताबिक अगर मैं आपको लुब्बे लुबाब उस रिपोर्ट का बताऊं तो वो बिल्कुल दो दो लफ्जों में समझ आ जाएगा आप लोगों को कि मिसाल एक के तौर पे अगर आप लोगों के पास 2020 में 100 यूएस डॉलर था तो अब 7% यानी कि 7% डिक्रीज, यानी कि वो 100 डॉलर जो है वो आपका तिरानवे डॉलर रह गया 2022 में, यानी कि दो सालों में इतनी ज़्यादा इन्फ्लेशन हो चुकी है। It means कि यूएस डॉलर जो है वो आहिस्ता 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 नीचे की तरफ जा रहा है। अब यहाँ पे दो तीन काम होंगे। एक तो ये होगा कि हुकूमत जो है वो ज़्यादा नोट जो है वो इशू नहीं करेगी। उसके अलावा साथ ही साथ it means कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं इकोनॉमी जो है वो कोलैप्स कर रही है। अब ये सारी बातें समझने की ज़रूरत इसलिए भी है हम लोगों को क्योंकि it means कि अब जाके होगा क्या कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैसा किस चीज़ में लगाएंगे, क्रिप्टो करेंसी में। जब फिएट जो है वो क्रिप्टो करेंसी के अंदर घुसेगा तो तब क्या होगा, हमें एक पंप देखने को मिलेगा। It means कि मार्केट अभी भी एंटायरली बुलिश है। साथ ही साथ एक भाई साहब हैं, इन्होंने कोई दो दिन पहले इन्होंने दो दिन पहले एक ट्वीट की और साथ ही साथ इन्होंने एक सीएनबीसी के ऊपर अपना इंटरव्यू दिया और वहां पे इन्होंने बड़ी अच्छी बात की। इन्होंने कहा कि भाई अट्ठतीस हज़ार और उनतालीस हज़ार यानी कि थर्टी एट थाउजेंड और थर्टी नाइन थाउजेंड में ऑर्गेनाइजेशंस और बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस जो हैं उन्होंने बीटीसी को बाय किया। It means कि वो लोग अब जाके बीटीसी को पंप करवाएंगे और खूब पैसा कमाएंगे। तो इस हवाले से I am pretty sure कि हाँ, ये मैं ये नहीं कह रहा कि हाँ भाई ये वाला जो पंप है ये रियल है या फेक है, मगर कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं अब जो यूएस सिटीजन्स हैं वो लोग डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्रिप्टो में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ जो है वो इंजेक्ट करेंगे ही करेंगे। और जब जब वो क्रिप्टो में कुछ ना कुछ इंजेक्ट करेंगे, क्योंकि जब देखो एक चीज़ है कि जब आपका सौ डॉलर जो है वो तिरानवे डॉलर यानी कि नाइन्टी थ्री डॉलर्स रह गया दो हज़ार बाईस में, तो इसलिए इट्स बेटर कि आप अगर क्या कहते हैं क्रिप्टो में पैसे लगाते हो, हाँ ठीक है कि मार्केट एकदम से ऊपर नीचे होती है, सारा कुछ होता है, सारी बातें मानने से ताल्लुक़ रखती हैं, बट स्टिल कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आप लोगों को कुछ ना कुछ फ़ायदा भी होता रहता है इस क्रिप्टो मार्केट से। तो ये तो थी जी सारी की सारी न्यूज़ मार्केट की, और मेरे अपने अंदाजे के मुताबिक 47,000 और 48,000 उम्मीद है कि हम लोग नेक्स्ट वीक तक देख सकते हैं अगर मार्केट इसी तरह बुलिश ट्रेंड्स में रही, क्योंकि जब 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 स्टॉक्स में या किसी और मामले में इस तरह की रिपोर्ट्स आती हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि लोग उठा के नई टेक्नोलॉजी में अपना पैसा लगाते हैं, और नई टेक्नोलॉजी है क्रिप्टो करेंसी, इसके अंदर लोग फिर आके पैसा लगाएंगे। दूसरी चीज़ एफटीएम के हवाले से दोस्तों, मैं एक वीडियो भी आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा जहां पे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि एफटीएम के एनएफटीज को कैसे परचेज करना है और कैसे इनको सेल आउट करना है, क्योंकि इस वक्त एक अच्छी न्यूज़ आ रही है एफटीएम स्कैन के हवाले से। जिस तरह आप लोगों ने देखा कि पिछले दिनों में एफटीएम जो है पिछले एक हफ्ते में मार्केट के बिल्कुल अगेंस्ट जाते हुए, क्योंकि पूरी मार्केट नीचे जा रही थी, FTM was the only coin जो कि पंप हो रहा था। सेम लाइक शिबा इनू, जिस तरह शिबा इनू मार्केट के अगेंस्ट गया, जब पूरी मार्केट जो पूरी मार्केट थी वो क्रैश हो रही थी और शिबा इनू पंप हो रहा था, उसी तरह एफटीएम जो है उसने भी ऐसा किया कि पूरी मार्केट क्रैश हो रही है और एफटीएम हो रहा है पंप। अब इस पंप के पीछे दो तीन रीजन हैं। सबसे पहली रीजन है कि भाई एनएफटीज, एनएफटीज के ऊपर ये लोग बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं और इसी तरह एक नया प्रोजेक्ट, नए सॉरी नए क्या कहते हैं मार्केट प्लेसेस जो हैं वो लोग इंट्रोड्यूस करवाने लगे हैं। तो अभी अभी अगर हम लोग इस काम में पड़ जाएंगे तो surely we will make some more money, ठीक है। और उन लोगों से पहले हम लोग कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ पैसे इन एनएफटीज के जरिए बना लेंगे। अगर हम लोग इन एनएफटीज को बाय कर लेंगे, बाय करने के बाद जो ही ये एक पंप की तरफ जाएगा मुकम्मल एफटीएम स्कैन, एफटीएम एनएफटीज, वहां पे हम इनको सेल आउट करके कुछ ना कुछ फायदा उठा लेंगे। तो ये थी आज की सारी की सारी वीडियो। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर मार दीजिएगा। उसके अलावा Binance के हवाले से अभी कोई परेशानी की जरूरत नहीं है। Binance ने अपने दो जो है अपना नेविगेटर्स कह लो या अपने दो बंदे जो हैं वो क्या कहते हैं जो नेविगेट करेंगे सारे इशू को, जो समझाएंगे कि हाँ भाई ये क्या क्या इशू हुआ, एफआईए का जो इशू था उसमें उन्होंने अपने दो बंदे जो हैं अपॉइंट किए हैं और उन्होंने बताया कि भैया आप लोगों के साथ मिल के सारी आपकी हेल्प करेंगे तो आप लोगों का ये जो इशू है इसको रिजॉल्व कर देंगे। तो इसलिए इसमें कोई किसी किस्म का मसला नहीं है। Binance का आपका अकाउंट उसको कुछ नहीं होने लगा। दूसरी चीज़ जो पाकिस्तान में क्रिप्टो बैन का केस चल रहा था उस हवाले से भी एक अच्छी चीज़ है कि उसकी डेट ही पड़ गई भाई अप्रैल की, ठीक है ना, तो 12 या 13 अप्रैल है, तो वो बहुत ज़्यादा टाइम है, इसलिए बिल्कुल रिलैक्स हो जाओ, कुछ नहीं होने लगा आप लोगों के Binance के अकाउंट्स को, ईजी। और उम्मीद करते हैं कि हम लोग भी एक अच्छे बुल रन की शक्ल जल्दी ही देख लेंगे और उम्मीद करेंगे कि हम लोगों को भी कुछ ना कुछ मुनाफा इस बुल रन में ज़रूर हो जाए। बहुत शुक्रिया।